नमस्कार, shakahar sadabahar किचन में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए ला रही हूँ एक ख़ास कुकीज़ जो कि बहुत ही हेल्दी और बहुत ही स्वादिष्ट भी है और ये हमारे पास जो घर में उपलब्ध सामग्री रहती है उससे आसानी से बन भी जाती है। और अभी इस समय दालचीनी का प्रयोग भी बहुत किया जा रहा है। तो चलिए आइए हम बनाते हैं दालचीनी बिस्किट्स। आपने यदि अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ उसको सब्सक्राइब भी करिए और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाइए। तो चलिए आइए हम बनाते हैं Dalchini cookies. Cookies बनाने के लिए हमारी सारी सामग्री है। अब हम एक बाउल में आटा ले लेते हैं, उसको हम अच्छे से छान लेंगे। यहाँ मैंने ढाई कप आटा लिया है, इसको मैंने दो बार में करके छान लिया है। और इसमें साथ में ही हम कॉर्नफ्लोर मिला लेंगे वन टेबल स्पून और वन टीस्पून दालचीनी भी मिला लेंगे और वन टीस्पून Baking Powder भी मिला लेंगे। और इन सब चीज़ों को मिलाकर हम अच्छी तरीके से छान लेंगे। अब हम इस मिश्रण में वन फोर्थ टी स्पून जायफल का पाउडर मिलाएंगे। आप चाहें तो इसको स्किप भी कर सकते हैं, ये ऑप्शनल है। और अब हम एक दूसरे बाउल में एक कप बटर लेंगे। ये बटर मैंने घर पर ही बनाया हुआ है, आप चाहें तो बाहर बाज़ार का भी बटर का प्रयोग कर सकते हैं। और अब हम इसको एक ब्लेंडर की सहायता से अच्छा फ्लफ़ी बना लेंगे। इसको फ्लफ़ी करने में एक या दो मिनट का समय लगेगा, ज़्यादा नहीं। और आप चाहें तो इसको हाथों से भी मिक्स कर सकते हैं। और अब हम इसमें थ्री फोर्थ कप पिसी हुई चीनी मिलाएंगे और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस प्रकार से हम अपना जो बैटर है उसको फ्लफ़ी बना लेंगे। और अब हम इसमें आठ दस बूंद वनीला एसेंस की डालेंगे और जो हमारा सूखा मिश्रण हमने तैयार करके रखा था उसको अब हम इसमें आधा मिला देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें बाकी बचा हुआ मिश्रण भी मिला देते हैं और इसको अब हम अच्छी तरीके से बटर और शुगर वाले पेस्ट में मिला लेंगे। और स्पैचुला को अलग करके अब हम इसको हाथों से मिला लेते हैं। इसमें हमको बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है। और ज़रूरत पड़ने पर हम इसमें थोड़ा सा दूध मिलाएंगे, दो या तीन चम्मच। इसको मिलाकर हम अच्छे से डो तैयार करते हैं और आवश्यकता लगेगी तो हम थोड़ा दूध और मिला सकते हैं। इस प्रकार मैंने यहाँ पर एक दो चम्मच दूध और मिलाकर अच्छा सा डो तैयार कर लिया है। और अब इस डो को मैंने दो हिस्सों में डिवाइड करके इसको हाथों से अच्छी तरीके से रोल कर लिया है। और ऐसा रोल कर करके अब इसको हमने चिकना करके और एक प्लास्टिक रैप से हमने इसको अच्छे से कवर कर लेंगे। चारों तरफ़ से अच्छे से इसको टाइट बंद कर देंगे और हाथों से थोड़ा सा चारों तरफ़ से हल्का हल्का प्रेस करेंगे। इस प्रकार से मैंने इसको दोनों जो मैंने रोल तैयार किए थे उसको मैंने अच्छे प्लास्टिक रैप से रैप कर दिया है और हाथों से अच्छे तरीके से हल्का हल्का सा दबाकर और इसको हमको 10-15 मिनट के लिए फ्रिज में रखना है। और ये मैंने फ्रिज से 15-20 मिनट हो चुके हैं, निकाल लिया है और इसको खोलकर अब हम इसको पीसेस में कट कर लेंगे। बिस्किट की स्लाइसेस हम काट लेंगे। आप चाहें तो इसको बेल कर भी बना सकते हैं और अब हमारी ये स्लाइस तैयार हो चुकी है। इसको हम थोड़ा सा दालचीनी का पाउडर ऊपर से लगा देते हैं। इस प्रकार से हमने एक तरफ़ इसमें दालचीनी का पाउडर लगा दिया है और इसको बेक होने के लिए इसको हमको ओवन में 180 डिग्री टेम्परेचर पर हमको इसको रखना है। और यदि आपके पास ओवन नहीं है तो आप इसको कढ़ाई में या कुकर किसी में भी सेक सकते हैं। अब हमने इसको ओटीजी में रख दिया है 180 डिग्री पर। 10 से 15 मिनट का समय लगेगा बेक होने के लिए। अब हम इसको देख लेते हैं, ये हमारी कुकीज़ बन के तैयार हो चुकी हैं। मैंने थोड़ा एक्स्ट्रा डो तैयार करके रखा हुआ है। अब मैं इसको अनफोल्ड कर लेती हूँ और इसको मैं आपको बेल कर दिखाऊँगी। बेल कर और जो हम लोगों ने स्लाइस किए हैं, दोनों के टेस्ट में कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है, दोनों ही उतने ही क्रिस्पी बनते हैं। इसको हम दोनों प्रकार से बना सकते हैं, बेल कर और स्लाइस करके। अब हम इसको अच्छे से पतला बेल लेते हैं, जितनी मोटाई आप चाहें उस हिसाब से बेल सकते हैं। और अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा दालचीनी पाउडर स्प्रेड कर देंगे अच्छे से और अब उसको एक कटर की सहायता से कट कर लेंगे। आप चाहें तो यदि कटर नहीं है तो किसी कटोरी या गिलास जिससे भी आप चाहें उसके कट कर सकते हैं और ये हमारे कट के तैयार हो चुकी है स्लाइसेस। अब हम इसको ओटीजी में बेक होने के लिए रख देते हैं 180 डिग्री पर। और इस प्रकार से हमारी दोनों प्रकार की कुकीज़ तैयार हो गई हैं जो कि बहुत ही क्रिस्पी बनी हैं। तो फिर फ्रेंड्स, इसको आप लोग भी ज़रूर ट्राई करिए, कैसी बनी मुझे ज़रूर बताइए। मेरे चैनल shakahar sadabahar को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट भी ज़रूर करिए और बेल आइकन भी ज़रूर दबाइए। फिर मिलते हैं किसी अन्य रेसिपी के साथ मेरे अगले वीडियो में। धन्यवाद।